नमस्कार, स्वागत आपका Money Magic पे। बात करेंगे बीसीएल इंडस्ट्रीज लिमिटेड, जानेंगे कंपनी के बारे में सारी अपडेट, बैलेंस शीट, फंडामेंटली और लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक कैसा है। तो आप वीडियो अंत तक जरूर देखें, काफ़ी इन्फॉर्मेटिव ये वीडियो है और बहुत ही छोटा ये वीडियो रहने वाला है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें स्टॉक आज के दिन काफ़ी प्रमोट किया जा रहा है, काफ़ी एड में आपने देखा होगा इस स्टॉक के बारे में। तो हम इस वीडियो में देखते हैं कि वो सारे तथ्य यहाँ पे कितने सही हैं। तो अगर आप देखोगे कंपनी है वो ऑयल वगैरह बनाती है, नॉर्मल जो घरेलू जो जितने भी प्रोडक्ट है, चाहे रिफाइंड ऑयल हो, ये इस टाइप का प्रोडक्ट यहाँ पे कंपनी बनाती है। मार्केट कैप 1168 करोड़ का कंपनी का market cap, stock P 15.2, book value एक सौ चौंतीस रुपये है। डिविडेंड भी कंपनी अच्छा खासा देती आई है। आर ओ कंपनी का 17.8% है, फेस वैल्यू दस रुपये है, यानी कि स्टॉक स्प्लिट हो सकता है। प्रॉफिट ग्रोथ अच्छा है, सेल्स ग्रोथ अच्छा है और इंट्रिंसिक वैल्यू 533, मतलब कि स्टॉक अगर आप देखोगे अभी 479 पे है, यानी कि स्टॉक अभी अंडर वैल्यूड है, जो एक अच्छी बात है। प्रोज में आप देखोगे कंपनी अच्छे रिजल्ट दे रही है, दो ही पॉइंट दिखाए हैं, सी ए जी आर के लेवल पे भी कंपनी काफ़ी सही है। बात करें पिछले पाँच क्वार्टर के रिजल्ट की, तो बिल्कुल पिछले पाँच के पाँच क्वार्टर में आप देख सकते हैं सेल्स यहाँ पे बढ़ी है, तो ये भी एक अच्छा पॉइंट है कि कंपनी की सेल्स कंटिन्यू बढ़ रही है quarter to quarter. Net profit ये भी डबल हो गया पिछले पाँच क्वार्टर के अंदर, तो ये भी एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट है कि पिछले पाँच क्वार्टर से कंपनी का प्रॉफिट डबल हो रहा है। अब बात करें कम से कम पिछले पाँच सालों की सेल्स है वो सिक्स फोर्टी टू से वन फोर टू सेवन, यानी कि सेल्स भी कंपनी की पाँच सालों में डबल हो गई ईयर टू ईयर कंपेरिजन में। नेट प्रॉफिट आप देखोगे दस करोड़ था जो अभी पैंतालीस करोड़ पहुंच गया, तो ये भी एक अच्छा साइन है कंपनी को लेके कि कंपनी का प्रॉफिट कंटिन्यू बढ़ रहा है। इसके अलावा यहाँ पे देखोगे आप रिजर्व, कंपनी के पास 300 करोड़ का रिजर्व है और कंपनी इसको कंटिन्यू बढ़ा रही है। अगर आप देखोगे पिछले पाँच साल का रिजर्व तो कंपनी का रिजर्व 116 करोड़ से 300 पहुंच गया है और बोरिंग 222 से 159, तो कंपनी रिजर्व बढ़ा रही है और बोरिंग कम कर रही है, ये भी एक पॉजिटिव पॉइंट है। इसके बाद हम बात करें प्रमोटर्स की, तो प्रमोटर के पास होल्डिंग 61.36 परसेंटेज है, जो सितंबर 20 से है, उससे पहले जून में 63 परसेंटेज के आसपास थी, तो थोड़ी सी प्रमोटर्स ने होल्डिंग कम की है, लेकिन अभी भी हम देखें अच्छी खासी प्रमोटर्स की होल्डिंग है, तो ये भी एक पॉजिटिव पॉइंट है। अगर आप देखोगे प्रमोटर में कौन है तो मित्तल फैमिली है यहाँ पे, सुनीता मित्तल, राजेंद्र मित्तल, कुशाल मित्तल, राजेंद्र मित्तल एंड सन्स, गरिमा मित्तल, श्वेता झुनझुनवाला, श्वेता मित्तल, तो जितना भी ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे मित्तल फैमिली इसके अंदर है। और इसके बाद हम बात करें पब्लिक में, तो पब्लिक में 12% हिस्सेदारी है वो रोलोन इन्वेस्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड की है, दूसरी मनोज फिनवेस्ट प्राइवेट लिमिटेड की है।
रोल की अभी 12 से घट के 9.78% रह गई और मनोज फिनवेस्ट की 1.19, संगीता एस 1.41। तो इन लोगों ने भी यहाँ पे अगर आप देखोगे कंपनी के अंदर लगभग 12% की हिस्सेदारी ले रखी है। तो इस कंपनी के ऊपर अगर आप प्रमोटर के हिसाब से देखोगे तो टोटल यहाँ पे लगभग 75% या 74% जो होल्डिंग है प्रमोटर्स की, वो कुछ सफिशिएंट लोगों के पास है, गिने चुने लोगों के पास यहाँ पे होल्डिंग है, पब्लिक के पास यहाँ पे बहुत ही कम होल्डिंग है। फिनोलॉजी पे देखोगे तो यहाँ पे 4 स्टार कंपनी को दिए गए हैं। इसके अलावा यहाँ पे अगर आप चार्ट देखते हो कंपनी का सेल्स ग्रोथ का, तो कम, सेल्स ग्रोथ कंपनी की बढ़ी है, प्रॉफिट ग्रोथ भी बढ़ी है, आर ओ आर ओ सी भी कंटिन्यू सुधर रहा है। यहाँ पर भी कंपनी में कोई प्लेज शेयर नहीं दिखाया गया, यानी कोई भी कंपनी का शेयर प्लेज नहीं है। तो काफ़ी कुछ पॉजिटिव इस स्टॉक के अंदर ट्रेड कर रहा है। अगर आप देखोगे ओवरव्यू तो फंडामेंटली ये स्टॉक काफ़ी मजबूत दिख रहा है, अंडर वैल्यूड ये स्टॉक है। पिछले पाँच क्वार्टर से कंपनी के शानदार रिजल्ट आए हैं, शानदार कंपनी ने प्रॉफिट जनरेट किया है। पिछले पाँच सालों में कंपनी की सेल्स भी डबल हुई है, प्रॉफिट भी डबल हुआ है। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट देखोगे अच्छा खासा रिजर्व है और सबसे बढ़िया बात रिजर्व बढ़ रहा है, बोरोइंग कंपनी अपनी है कम कर रही है, तो ये भी एक अच्छा पॉइंट है। इसके अलावा प्रमोटर की अच्छी खासी होल्डिंग है और कुछ और भी प्रमोटर के अलावा जो लोग हैं उन्होंने भी अपनी अच्छी खासी होल्डिंग मेंटेन की है, ये भी एक अच्छा पॉइंट है। प्रमोटर का कोई भी शेयर यहाँ पे प्लेज नहीं है। तो ओवरव्यू अगर आप देखोगे अच्छा खासा ये स्टॉक है फॉर लॉन्ग टर्म, आप इस स्टॉक के बारे में सोच सकते हैं, बिल्कुल अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह ले सकते हैं। Thank you, keep supporting.